Prakash Jha director हैं, सोशल पॉलिटिकल मुद्दों पर फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं। सत्याग्रह, राजनीति, गंगाजल जैसी भारतीय राजनीति पर बेस्ड फिल्में prakash jha ने ही बनाई हैं। आजकल prakash jha Bhopal में अपनी वेब सीरीज Ashram के तीसरे सीजन की शूटिंग कर रहे हैं। Ashram एक पाखंडी बाबा की कहानी है जो धर्म की आड़ में हर गलत कर्म करता आ रहा है। शो में पाखंडी बाबा का मुख्य रोल बॉबी देओल करते हैं। 24 अक्टूबर दिन रविवार, जगह Bhopal के अरेरा हिल्स की पुरानी जेल। यहाँ prakash jha Ashram की शूटिंग कर रहे थे। शूट चल ही रहा था कि अचानक शूटिंग लोकेशन पर कुछ 50-60 लोग पहुंच गए। खबरों के अनुसार ये सारे लोग Bajrang Dal से थे। ये सभी मिलकर पूरे सेट पर तोड़-फोड़ करने लगे, गाड़ियां फोड़ दी, यहां तक कि director Prakash Jha के ऊपर स्याही फेंक दी। हंगामे की खबर पाकर पुलिस वहां पहुंची। पुलिस वालों को देख Bajrang Dal वाले भाग खड़े हुए। घटना के बाद Bajrang Dal के प्रांत संयोजक सुशील सुदेले ने आज तक से बातचीत में चेतावनी दी कि prakash jha को सीरीज का नाम बदलना पड़ेगा। सुशील का कहना है कि prakash jha ने नाम बदलने का वादा किया है, अगर नाम नहीं बदला गया तो शूटिंग नहीं होने दी जाएगी। इतना ही नहीं, सीरीज को रिलीज भी नहीं होने दिया जाएगा। तो ये है इस वक्त के करंट हालात। टीवी शो कैसे शूट करना है, क्या नाम रखना है, इसका फैसला अब नेता और Bajrang Dal जैसे संगठन करना चाहते हैं। और अगर इनकी परमिशन ना लें या इनके हिसाब से काम ना करें तो ये सब सहना ही पड़ता है। लेकिन ये हालात एक दिन में नहीं बने, धीरे-धीरे ये जहर कई सालों से घुलता आ रहा है, जिसका ताजा नमूना prakash jha ने इस घटना में देखा। इस हमले के बाद लोग prakash jha का एक पुराना बयान खोज कर लाए हैं, जिसमें वो कह रहे हैं कि देश में कहीं intolerance नहीं है। 2016 में शाहरुख खान के एक बयान ने नेशनल लेवल पर सुर्खियां बना दी थी, चर्चाएं हुई थी। शाहरुख ने एक इवेंट के दौरान मीडिया इंटरैक्शन में कह दिया था कि देश में intolerance बढ़ रहा है, जिसके बाद पूरे देश में बहस छिड़ गई थी। कुछ लोगों ने शाहरुख की बात का समर्थन किया था तो कुछ लोगों ने शाहरुख की बात को सिरे से नकार दिया था। नकारने वाले लोगों में prakash jha भी थे, जिन्होंने 2016 में मीडिया से कहा था कि देश में कोई intolerance नहीं बढ़ रहा है, हमारा समाज मजबूत है। देश की राजनीति पर पैनी नजर रखने वाले prakash jha भले उस वक्त चूक कर गए हों, लेकिन अब शायद उनकी आंखें बराबर देश में बढ़ते intolerance का आकलन कर पा रही होंगी। सोशल मीडिया पर लोग पूछ रहे हैं कि क्या प्रकाश अभी भी अपने पुराने बयान से इत्तेफाक रखते हैं या अब उनके विचारों में परिवर्तन आ रहा है। कई लोग उनके पुराने बयान को शेयर करते हुए प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। ऐसे ज्यादातर लोगों का कहना है कि हेट मॉन्गरिंग का किसी भी फॉर्म में समर्थन करना आगे चलकर आपके लिए भी मुसीबत बन सकता है। कई लोग तो राहत इंदौरी साहब का वो शेर भी सुना रहे हैं कि लगेगी आग तो आएंगे कई लोग जद में। खैर, अभी इस मामले में prakash jha की ओर से कोई भी बयान नहीं आया है और यह खबर आपके लिए हमारे साथी शुभम ने लिखी है। देखते रहें The Lallantop। शुक्रिया।